बॉलीवुड के दिग्गज एक्टर धर्मेंद्र और हेमा मालिनी की बेटी Esha Deol भी अपनी मां की तरह एक बेहतरीन एक्टर और डांसर है। ईशा ने 2002 में मेरे दिल से पूछो से बॉलीवुड में डेब्यू किया था, लेकिन कुछ ही फिल्में करने के बाद Esha Deol ने शादी कर ली थी और बड़े पर्दे से दूरी बना ली। हालांकि बाद में उन्होंने रियलिटी शो रोडीज में बतौर पैनल एंट्री ली और अपने जबरदस्त अंदाज से सबको हैरान कर दिया। रोडीज में ईशा का दमदार अवतार देखने को मिला। वे प्रतियोगियों को काफी टफ टास्क देती दिखी। इसी बीच रोडीज के ऑडिशन का एक वीडियो सोशल मीडिया पर छाया हुआ है, जिसमें एक शो के पैनल को एक प्रतियोगियों से सवाल जवाब करते हुए देखा जा सकता है। जज रणविजय सिंह के अलावा पैनल में करण कुंद्रा और विजेंद्र सिंह भी नजर आ रहे हैं। तो वे प्रतियोगियों बनकर पहुंची एक लड़की इशिका से रणविजय पूछते हैं, आप क्या करती हो? जवाब में लड़की कहती है, मैं फ्रीलांसर बार टेंडर हूँ और डिजाइनिंग कंप्लीट किया है अभी। इसके बाद करण कुंद्रा पूछते हैं कि इंडिया में अल्कोहल लेने की मिनिमम एज क्या है? जवाब में लड़की कहती है 18 प्लस, जिस पर सभी उसे कंफ्यूज करते हैं और वे कहती हैं 20 प्लस नहीं 21 प्लस। इसके बाद कई पैनल लड़की से भारत में शादी की लीगल एज, भारत के राष्ट्रपति, भारत की राजधानी जैसे कई सवाल पूछते हैं, लेकिन वे जवाब नहीं दे पाती। इसी बीच रणविजय पूछते हैं कि Esha Deol के पापा का क्या नाम है? जवाब में लड़की Esha Deol के सौतेले भाई sunny deol का नाम लेती हैं। ये सुनते ही सभी जोर जोर से हंसने लगते हैं। Esha Deol भी शर्माती और हैरान रहकर लड़की की तरफ देखने लगती हैं। सोशल मीडिया पर रोडीज का ये वीडियो काफी तेजी से वायरल हो रहा है। यूजर्स कमेंट करते हुए लड़की के जनरल नॉलेज पर खूब चुटकी ले रहे हैं।
There.
फिलहाल दोस्तों, आपका Esha Deol पर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें।
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bollywood की खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें।